गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है double rivet lap joint chain type के अंदर होता है रिविटिंग, जैसे हमने पहले सिंगल पढ़ा। तो सबसे पहले हम प्लेट वन का formula निकालने के लिए हमें यहाँ पर क्या ज़रूरत पड़ेगी कि जो फॉर्मूले हैं सबसे पहले हम वही देख लेते हैं। तो यहाँ पर नंबर वन पे आता है D is equal to six under root T. ये हम एक प्लेट जो है उसकी थिकनेस का formula निकाल रहे हैं, D is equal to six under root T, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, डी हमने लिया ट्वेंटी। अब ट्वेंटी क्या है, जो डी है यानी कि डायमीटर, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो आपके रिविट है उसके गोल पोर्शन को, ठीक है। तो D twenty is equal to six under root T रख लिया अब हमने यहाँ पर formula. ऐसे ही करते हुए हम धीरे धीरे सारे फॉर्मूले को अप्लाई करते जाएंगे। तो अब हमने क्या किया, अंडर रूट टी इधर रखा और ट्वेंटी बाय सिक्स करा, ट्वेंटी ऊपर सिक्स नीचे, और इसको हमने डिवाइड किया, ठीक है। छः से डिवाइड हो जाएगा, सिक्स से डिवाइड कर लेते हैं, तो under root T is equal to three point three. Three point three क्या आया हमारे सामने, वो वैल्यू आई है, ठीक है, टी की। अब अंडर रूट हटाते हैं अगर हम, तो जो वैल्यू है उसको उससे मल्टीप्लाई कर दिया, तो अंडर, अंडर रूट हट गया, T is equal to three point three into three point three. अब टी निकल के जो सामने आया है तो थ्री पॉइंट थ्री को मल्टीप्लाई कर दो सेम वैल्यू से, तो टी वन यानी कि प्लेट वन की वैल्यू आ गई है ten point eight nine M M. ये आई है प्लेट वन की। आगे देखते हैं प्लेट टू के लिए अब क्या करते हैं। प्लेट टू का formula है T two is equal to one point one two five into T one, ठीक है। तो one point one two five into T one का आंसर जो आया था ten point eight nine M M आया था। तो अब यहाँ पर हम टी टू का देखते हैं, जैसे ही इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो सामने आता twelve point two five M M. ये आया प्लेट टू का, यानी कि एक प्लेट ऊपर होगी एक प्लेट नीचे होगी, तो नंबर वन प्लेट नीचे होगी, नंबर टू प्लेट ऊपर होगी। अदर formula जो है तो सबसे पहले वन पॉइंट फाइव डी। अब ये क्या है, ये है एक एज कॉर्नर से रिविट का सेंटर पॉइंट का formula. तो इसके लिए 1.5 point five into D कितना है, वो 20 दिया गया है, तो 1.5 point five into twenty, same हर चीज पर फोकस रखना, फॉर्मूले पर स्पेशल, ठीक है। 1.5 point five into twenty करते हैं तो सामने आता 30, थर्टी एम एम। तो 30 एम एम क्या आ गया, कॉर्नर से रिविट के सेंटर पॉइंट तक का डिस्टेंस, ठीक है, वो हम डायग्राम में देखेंगे। सेकंड आता है two D plus six M M. अब ये two D plus six M M क्या है, ये सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, तो two into twenty plus six M M करते हैं तो ये सेंटर टू सेंटर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर जो वैल्यू आएगी निकल के, तो टू इंटू ट्वेंटी करते हैं तो forty plus six, forty six, forty six M M आ गया एक रिविट के सेंटर पॉइंट से दूसरी रिविट के सेंटर पॉइंट का डिस्टेंस। आपको समझ में आ रहा है। अब हम क्या करते हैं, जो एक और formula रह गया है पिच, यानी कि एक ऊपर टॉप व्यू में देखते हैं तो पिच कहलाता है थ्री डी, तो थ्री इंटू डी, अब डी कितना है ट्वेंटी है, तो थ्री इंटू ट्वेंटी सामने निकल के आएगा साठ, सिक्सटी। ये टॉप व्यू के केस में यूज होता है सबसे ज्यादा, बाकी के सारे फॉर्मूले फ्रंट व्यू में यूज होंगे। तो P is equal to sixty M M, साठ एम एम आ गया, यानी कि एक सर्कल ऊपर रहेगा एक सर्कल नीचे रहेगा। मैं आपको पूरा formula अब देखें, सबसे पहले प्लेट, यहां पर ये प्लेट दी गई है तो इसका टोटल डिस्टेंस जो है वो होगा 1.5 D, two D plus six और 1.5 डी का टोटल ऐड कर देंगे। तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको इंडिकेट करता हूं, 1.5 point five into D, two D plus six M M और 1.5 डी, जो हमारे सामने वैल्यू आएगी वो टोटल लेंथ होगी। अब थिकनेस की बात करते हैं तो थिकनेस टी टू, ये टी टू की है। तो टी टू का फॉर्मूले में जो आपने देखा था कि ट्वेल्व आया था, ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव आया था, तो हम प्लस में ले लेते हैं, ठीक है। अब ये सेकंड वाले की देख लेते हैं, T one ten point eight nine आया था, तो यहाँ पर हम इलेवन लेंगे, ऊपर ट्वेल्व की जगह हम थर्टीन ले लेंगे, ठीक है। हमेशा प्लस में रहते हैं, पॉजिटिव में रहते हैं। ये जो बीच में सेंटर लाइन दिखाई गई है, अब यहाँ पर हम क्या है, डी को रिप्रेजेंट करते हैं। डी है ट्वेंटी, तो इस सेंटर लाइन से टेन इधर, टेन इधर, ठीक है। सम बराबर वाली रिपीट पे करेंगे, यानी कि जिसको हम नॉर्मली वे में हम पिच भी बोल रहे हैं, टू डी प्लस सिक्स। अब यहाँ पर हमने दूसरी साइड पे भी डी दिखा लिया और ऊपर की प्लेट को हमने हैचिंग दिखा दिया, नीचे को अलग वे में दिखा दिया है हैचिंग। अब यहाँ पर हम रिविट को डालते हैं इसके अंदर, तो यहाँ पर सबसे पहले रिविट यहाँ पर आ जाएगी ऐसे, यानी कि ऊपर से हमने डाला और नीचे को हैमर करके हमने सेम जैसे ऊपर की शेप होती है वैसी हमने नीचे की शेप दे दी है। ऐसे ही अब हम दूसरी रिविट डालेंगे यहाँ पर, तो ये दो रिविट आ गई है यहाँ पर। अब इन दोनों रिविट का जो नीचे का पोर्शन होता है वो फ्लैट नहीं होगा, वो ऐसे होगा। सारी रेफरेंस लाइन अब हम नीचे ले लेते हैं। ये जो आई है अभी प्लेट टू की, जितनी भी प्लेट टू की रेफरेंस लाइन है अभी हमने वो नीचे ली है, ठीक है, प्लेट वन की नहीं ली। तो अभी अब प्लेट टू के बेस पे हम जैसी ऊपर से दिखाई देती है हम प्लेट वैसी बना लेते हैं। तो ऐसा कुछ डायग्राम हमें दिखाई दे रहा है, एक तरफ बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, बाकी सब फ्री हैंड बना सकते हैं हम, ठीक है। ये हो गया, ये डिस्टेंस हम ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं। ऐसे ही अब हमने रेफरेंस टू ले ली प्लस सेकंड लाइन, जो टी वन थी वो प्लेट टू के नीचे थी तो सारा पोर्शन हिडन में आ जाएगा और जो बाहर का है वो लाइट आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले एक हमने एक सर्कल बनाया जो कि हमारी रिविट के ऊपर हेड को शो करेगा, ठीक है। अभी इसके अंदर हमें जो डी है वो रिप्रेजेंट करना, वो आएगा हिडन लाइन से, क्योंकि ऊपर से देखते वक्त वो छुपा हुआ है, तो वो ये आ गया। ये आउटर है, ये इनर है, दो रिविट के डाया को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये इनर वाला हिडन में आएगा, आउटर वाला डार्क आ जाएगा। ऐसे ही करते हुए हम साइड में भी बना लेते हैं, ये बन गया। तो ये जो है रिविट का डिस्टेंस, अब यहाँ पर डिस्टेंस भी हमें ऊपर पहले से मिला हुआ है जैसे हमने पहले बताया था। अब हम क्या करते हैं, अगले के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, P is equal to three D, इसे कहते हैं पिच। एक सर्कल से दूसरे सर्कल के सेंटर पॉइंट का डिस्टेंस जो होता है P is equal to three D होता है। अब यहाँ पर हम अगला सर्कल बनाएंगे, यानी कि अगली रिविट लगाएंगे। तो रिविट के केस में क्या करेंगे, हम सेम पूरा का पूरा सेम जो ऊपर बनाया हुआ है वही हम नीचे बना देंगे यहाँ पर, जैसे अभी दिखाया गया है। तो ये आउटर सर्कल जो है वो ऊपर से रिप्रेजेंट कर रहा है और जो अंदर वाला है वो डी को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ऐसा ही इस तरफ पर भी बना लेते हैं। ये जो बनाया, अब यहाँ पर दो रिविट एक साइड पे लगी हुई है, दो थोड़ा आगे लगी हुई है, Chain Type है, तो एक के बाद एक कंटिन्यू चलता आ रहा है, ठीक है। अगला फिर P is equal to three D लेंगे हम और अगला फिर हम ऐसे ही बना लेंगे जैसा कि आपके सामने। अब एक और हम एक और सर्कल यहाँ पर बनाएंगे ताकि छह रिविट हमें दिखाना कंपलसरी होता है, सिक्स रिविट टॉप व्यू में, फ्रंट व्यू और टॉप व्यू में। तो यहाँ पर छठी रिविट हमारी लग गई है। थोड़ा सा जो लाइन से है वो थोड़ा सा आप लाइन से अंदर ही रखेंगे, मेरी लाइन थोड़ा क्रॉस हो रही है, आप प्रॉपर। अब यहाँ पर मैं आपको पूरी डायमेंशन दिखाना चाहूँ तो वो है ये डायमेंशन है इसकी 1.5 D, two D plus six. I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much my dear student.